चलिए आज हम लोग पढ़ते हैं गर्भासे के बारे में युट्रस के बारे में पढ़ते हैं इसको धियान से सुनिए गर्भासे क्या है कि फिमेल का रिप्रोड़क्टिव पार्ट है समझ माई बात ना फिमेल का रिप्रोड़क्शन का रिप्रोड़क्शन सिस्टम का एक औ चोड़ा होता है यह लगभग तिकोनी रचना तिरफूज के जिसका उपरी भाग ज्यादा चोड़ा होता है उपरी भाग कैसा होता है ज्याता चोड़ा हो गया और नीचे वाला भाग सांकरा हो गया तो उपर वाला भाग यही है गर्भाससे का समझे डीजिये अट्वरा बोक्राष लुआ का थी संतान नहीं उत्वत्ति होने का कई कारण है जब हम पढ़ाएंगे अन्फर्टिलिटी यानि बंजङापवन के बारे में तो वहाँ पर बताएंगे कि क्या क्या कारण होता है क्यों क्यों संतानुत्पति नहीं होता है उसके पीछे बहुत सारा कारण है ठीक ना कभी जो है कि समय पर जो है कि मासिक चक्र नहीं होता है कभी जो है कि फोलेप्यून ट्यूब काम नहीं करता है कभी यूट्रस की दिवार जो है वो ठीक ठाक नहीं होती है तो बहुत सारा उ यह 7-8 cm लंबी होती है आपको पुछा जाएगा कि समान इस्तिती में गर्भासे की लंबाई कितनी होती है तो 7-8 cm परंतु भुरून के विकास के समय यह बढ़ जाती है यह बढ़ जाती है गर्भ के 8 में महिने में यह अलगभग 18-20 cm लंबी तथा अंडाकार हो जाती है जब अब बच्चा आठमा महिना का हो जाता है तो यूट्रस की लंबाई कितनी हो जाती है 18-20 cm और सेप कैसा हो जाता है अंडाकार का कैसा अंडाके अकार का समझ में आना चाहिए आपको सिसू के जन्म के बाद यह चोटी हो जाती है लेकिन एक बात का ख्याल रखेंगे आप अ तो 7-8 cm लंभी नहीं रहती है कुछ बड़ी रह जाती है कुछ क्या रहती है बड़ी रह जाती है असा नहीं समझेंगे जे सा та से आठ सेंटिमीटर लंबाई में आ जाएगा ऐसा नहीं होता है समझे ना वो फिर कुछ बड़ी रह जाती है ठीक है सिसु के जन्म के बाद यह छोटी हो जाती थोरा सा 18-20 से छोटी हो गई हां यूटरस का निचला भाग सांकरा होता है जिसे ग्रिवाया सर्भिक्स कहते हैं ग्रिवाया सर्भिक्स कहते हैं सर्भिक्स के सर्भिक्स नीचे की और योनी में खुलता है किसमें खुलता है वैजायना में है इसको हम वैजायना कहते है या भेजिना भी कह सकते हैं योनी कहते हैं तो योनी में सर्भिक्स कहां खुलता है तो योनी में खुलता है ठीक है त क्या बोले कि यह उल्टानास पाती का कार का उपर भाग प्हेला चौड़ा और नीचे वाला भाग साक्रा होता है तो इमद्धायो का विकास किसमें होगा गर्भासे कंदर में और समान इस्तितिम गर्भासे की लंबाई कितनी होगी साथ से सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों के साथ भी सेर करते रहें ताकि क्या हो की पूरे हर एक विद्यार्थी के पास यह चीज पहुंचे ठीक ना